नमस्कार, DDNews पर आप देख रहे हैं समाचारों का बुलेटिन। मैं हूँ लालचंद्र सिंह। अगले एक घंटे में देखेंगे देश और दुनिया की बड़ी खबरें, लेकिन सबसे पहले इस समय की हेडलाइंस पर नजर। इटली की सफल यात्रा के बाद स्वदेश लौटे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। जी सेवन समिट के महत्वपूर्ण वैश्विक मंच पर PM Modi ने भारत का दृष्टिकोण किया साझा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18 जून को वाराणसी में किसानों के साथ करेंगे संवाद। दो करोड़ से भी ज्यादा किसान अलग अलग माध्यमों से होंगे शामिल। बीस हजार करोड़ रुपए की किसान सम्मान निधि जारी करेंगे पीएम। कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दी जानकारी। भाजपा करेगी पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा की जाँच। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने गठित की टीम। त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव के नेतृत्व में टीम करेगी घटनास्थल का दौरा। उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में भीषण हादसे में गई तेरह लोगों की जान। 24 यात्रियों से भरा एक टेंपो ट्रैवलर अलकनंदा नदी में समाया। घायलों को ऋषिकेश एम्स और जिला अस्पताल में कराया गया भर्ती। छत्तीसगढ़ के अबूझमाड़ में नौ नक्सलियों के मारे जाने की खबर। चार जिलों के पुलिस के संयुक्त अभियान में मिली सफलता। मुठभेड़ में एक जवान के भी घायल होने की खबर। उत्तर भारत में भीषण गर्मी से फिलहाल राहत नहीं। मौसम विभाग ने पंजाब, हरियाणा समेत चौदह राज्यों में अगले चार से पाँच दिनों तक लू का अलर्ट किया जारी। Delhi में प्रदूषण कम करने पर काम शुरू। अब से थोड़ी ही देर में मुंबई में आज शाम से होगा मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आगाज। सप्ताह भर चलने वाले महोत्सव के दौरान उनसठ देशों की 314 फिल्में की जाएँगी प्रदर्शित। उद्घाटन फिल्म का Delhi, कोलकाता, चेन्नई और पुणे में भी होगा प्रदर्शन।
और खेल की खबरों में आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का अंतिम लीग मैच आज फ्लोरिडा में भारत का सामना कनाडा से। दक्षिण अफ्रीका ने रोमांचक मुकाबले में नेपाल को एक रन से दी मात, तो वहीं युगांडा को न्यूजीलैंड ने नौ विकेट से हराया। ये थी हेडलाइंस और हेडलाइंस के बाद अब देखते हैं खबरों को विस्तार से। सबसे पहले बात प्रधानमंत्री की सफल विदेश यात्रा की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इटली में जी सेवन शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के बाद आज स्वदेश लौट आए। जी सेवन समिट के आउटरीच सेशन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में वैश्विक मुद्दों के अलावा विकसित भारत के निर्माण के संकल्प की प्रतिबद्धता दोहराई। इस दौरान उन्होंने कई देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ द्विपक्षीय मुलाकातें भी की। तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद PM Modi की यह पहली विदेश यात्रा थी। PM Modi को देश की तीसरी बार बागडोर संभालने पर सभी राष्ट्राध्यक्षों ने उन्हें बधाई दी। और अगली खबर, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कल सुबह 11 बजे एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता करेंगे। इस बैठक में जम्मू कश्मीर में सुरक्षा स्थिति और अमरनाथ यात्रा की तैयारियों की समीक्षा की जाएगी। काफी महत्वपूर्ण रहेगी ये बैठक। और आगे की खबरों में ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18 जून को काशी से 9 करोड़ 3 लाख किसानों के खाते में लगभग 20,000 करोड़ रुपए की राशि अंतरित करेंगे। इसके साथ ही देश भर में 50 जगहों पर आयोजित कार्यक्रम में कई मंत्री भी भाग लेंगे और वहां उपस्थित किसानों से वर्चुअली संवाद करेंगे।
प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी 9 करोड़ 3 लाख किसान भाई बहनों के खाते में लगभग बीस हजार करोड़ रुपए की राशि डालेंगे और उस दिन अन्नदाताओं की खुशहाली के साथ विकसित भारत के संकल्प की सिद्धि का श्री गणेश हो रहा है। प्रधानमंत्री जी के साथ उनका कार्यक्रम तो काशी में होगा, काशी के कार्यक्रम के साथ ही देश में अलग-अलग स्थानों पर 50 हमने विशेष रूप से चिन्हित किए हैं जहां अलग-अलग केंद्रीय मंत्री जाएंगे, वर्चुअली कार्यक्रम से जुड़ेंगे और वहां जो एकत्रित किसान होंगे उस कार्यक्रम के लिए उनसे वो संवाद भी करेंगे। लगभग 2 करोड़ किसान फिजिकली और वर्चुअली इस कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे।
एक बड़ी खबर छत्तीसगढ़ से, जहाँ नारायणपुर के अबूझमाड़ में मुठभेड़ में नौ नक्सली मारे गए हैं, साथ ही एक जवान भी घायल हो गया है। राज्य के चार जिलों में पुलिस की ओर से यह साझा ऑपरेशन चल रहा है। कुतुल, फरसबेड़ा, कोरतामेटा के जंगलों में इस वक्त भी पुलिस और नक्सलियों के बीच ये मुठभेड़ जारी है। मुठभेड़ बीते दो दिनों से लगातार जारी है और इस मुठभेड़ में नारायणपुर, कोंडागांव, कांकेर, दंतेवाड़ा की डीआरजी, एसटीएफ और आईटीबीपी तिरपनवें वाहिनी बल शामिल है। और अब पश्चिम बंगाल हिंसा की खबर। पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा के संबंध में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव के नेतृत्व में एक टीम गठित की है। इस टीम में बिप्लब कुमार देव के साथ साथ वरिष्ठ भाजपा नेता और सांसद रविशंकर प्रसाद, राज्यसभा सांसद ब्रजलाल और सांसद कविता पाटीदार शामिल हैं। पार्टी की ओर से जारी एक स्टेटमेंट में कहा गया है कि हमने अभी अभी भारत के 28 राज्यों और 8 केंद्र शासित प्रदेशों में लोकसभा चुनाव संपन्न होते देखे हैं। राष्ट्रीय चुनाव के साथ हुए विधानसभा चुनावों में से दो राज्यों में सत्ता का हस्तांतरण भी हुआ। ये सब शांतिपूर्ण तरीके से हुआ है, पश्चिम बंगाल को छोड़कर जो चुनाव बाद की हिंसा की चपेट में है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी मूक दर्शक बनी हुई हैं, जबकि उनकी पार्टी के अपराधी विपक्षी कार्यकर्ताओं और मतदाताओं पर हमला करते हैं और उन्हें डराते हैं। ऐसे में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जेपी नड्डा ने पश्चिम बंगाल का दौरा करने और स्थिति का तत्काल जायजा लेने और आगे की रिपोर्ट देने के लिए एक समिति का गठन किया है। और आप चुनाव के बाद हुई हिंसा के पीड़ितों को राजभवन में प्रवेश नहीं देने के मामले पर बीजेपी के नेता सुवेंदु अधिकारी ने कहा कि उन्होंने पहले ही पुलिस आयुक्त को एक पत्र लिखकर हिंसा के विरोध में राजभवन के सामने धरना देने की अनुमति मांगी है। उन्होंने कहा कि वे कल शाम को हिंसा में पीड़ितों के साथ राजभवन में राज्यपाल से मुलाकात करेंगे।
যে মহামান্য রাজ্যপাল মহোদয় তার কাছে যাওয়া নিয়ে যে ঘটনা এবং গতকালের রায় জানেন, আমি আমার অফিস থেকে মহামান্য রাজ্যপালের রাজ্যপালের অফিসে জানিয়েছি, আগামীকাল তিনি যদি সেকেন্ড হাফে কোনো টাইম নির্দিষ্ট করেন অ্যাজ পার হিজ কনভিনিয়েন্ট, তাহলে আমি একশো জন ভিকটিমকে নিয়ে ওনার সঙ্গে মিট করব।
और वहीं केंद्रीय मंत्री सुकांतो मजूमदार ने कहा कि लोकसभा चुनाव के दौरान हुई घटनाओं में हिंसा के पीड़ितों के राज्यपाल से ना मिलने देने की घटना लोकतंत्र को शर्मसार करने वाली है।
देखिए, गवर्नर साहब ने सही सवाल उठाया है, क्योंकि जिस तरीके का विषय आया है कि आप जो विक्टिम है उनको मिलने नहीं दे रही है, गवर्नर को गवर्नर हाउस से निकल के जाना पड़ा, तो ये तो डेमोक्रेसी को शर्मसार कर देने वाली बात है। डेमोक्रेसी में गवर्नर कस्टोडियन है कॉन्स्टिट्यूशन का, वहाँ तक भी अगर पहुँच नहीं पाए विक्टिम तो ममता बनर्जी चाहती क्या है? जो जो लोग बीजेपी करते हैं वो क्या डूब मरे, सुसाइड कर ले? तो अगर ऐसा है तो मुख्यमंत्री जी एक बार बोल दे सामने आकर, सब बीजेपी वाले सुसाइड करने लगेंगे उनके घर के सामने जाके।
और अब बात कुवैत अग्निकांड की, जिस घटना ने सबका दिल झकझोर कर रख दिया है। इस अग्निकांड में उत्तर प्रदेश के जिन तीन लोगों की मौत हुई है, उनमें गोरखपुर के दो युवक भी शामिल हैं, जिनका पार्थिव शरीर आज गोरखपुर पहुंचा। यहां प्रशासन की मौजूदगी में मृतकों के पार्थिव शरीर को उनके परिवार वालों को सौंप दिया गया है। इस दौरान पश्चिम बंगाल की भाजपा नेता अग्निमित्रा पॉल ने भी कुवैत आग की घटना में जान गंवाने वाले पश्चिमी मेदिनीपुर निवासी के घर का दौरा कर परिवार वालों के प्रति सहानुभूति जताई है। बता दें कि इस घटना में जान गंवाने वाले तमिलनाडु के एबामेसन राजू के पार्थिव शरीर को भी उनके पैतृक गांव नवलपट्टू लाया गया है। और कुवैत में हुई भारतीयों की मृत्यु के मामले में भाजपा ने केरल के मुख्यमंत्री पर राजनीति करने का आरोप लगाया। भाजपा नेता वी मुरलीधरन ने कहा है कि केरल के मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार की आलोचना करके राजनीतिक लाभ उठाने की कोशिश कर रहे हैं। इस दुखद स्थिति में मुख्यमंत्री की ओर से ये बेहद निंदनीय कृत्य है।
Minister is trying to create political advantage, criticizing PrimeMinister Narendra Modi's government in this tragic situation. It's a highly deplorable, uh, act on the part of the Chief Minister. Chief Minister should desist from taking such a stand in such scenarios. I would advise him that he should concentrate more on the well-being of the people of the state, the welfare of the people of the state, the infrastructure, various other issues, instead of trying to create controversies on the occasion of such tragic incidents.
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इटली की सफल यात्रा के बाद आज स्वदेश लौट आए। उन्होंने जी सेवन शिखर सम्मेलन के आउटरीच सत्र में हिस्सा लिया और ग्लोबल साउथ की चिंताओं को प्राथमिकता दी। PM Modi ने जिन मुद्दों को अपने संबोधन में जगह दी, उस पर विश्व के बड़े देशों ने अपनी सहमति व्यक्त की। उन्होंने इस दौरान विभिन्न देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ द्विपक्षीय मुलाकातें भी की। तीसरी बार प्रधानमंत्री पद संभालने के बाद इटली की पहली विदेश यात्रा पर PM Modi के नेतृत्व की वहां मौजूद सभी राष्ट्राध्यक्षों ने प्रशंसा की। एक के बाद एक तमाम राष्ट्राध्यक्षों से द्विपक्षीय मुलाकातों के दौरान उन्होंने PM Modi को बधाइयां दी, जिसके बाद PM Modi ने सभी के प्रति अपना आभार व्यक्त किया।
द्विपक्षीय मुलाकातों के दौरान बातचीत का सिलसिला सिर्फ बधाई तक ही सीमित नहीं रहा, बल्कि घरेलू, क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों से जुड़े मामलों पर भी PM Modi ने जो रणनीति तय की, उस पर सभी ने अपनी सहमति व्यक्त की। फिर चाहे वो हिंद प्रशांत के क्षेत्र का मुद्दा हो या फिर सभी के हितों से जुड़ा एआई, ऊर्जा, पर्यावरण का मुद्दा हो। जी सेवन के मेजबान देश इटली की प्रधानमंत्री जियोर्जिया मेलोनी के साथ PM Modi की मुलाकात काफी खास रही। उन्होंने भारत को जो प्रमुखता दी वो तस्वीरों के माध्यम से साफ देखी जा सकती है। दोनों नेताओं ने कई मुद्दों पर विस्तार से बात की, जिनमें वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन के अंतर्गत समन्वय पर ध्यान देने के साथ ही ऊर्जा पारागमन में सहयोग के लिए आशय पत्र पर हस्ताक्षर का स्वागत किया गया। यह स्वच्छ और हरित ऊर्जा में द्विपक्षीय सहयोग को बढ़ावा देगा। उन्होंने विज्ञान और प्रौद्योगिकी में संयुक्त अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देने के लिए 2025 से लेकर 2027 के लिए सहयोग के नए कार्यकारी कार्यक्रम पर भी प्रसन्नता जताई। पीएम के साथ द्विपक्षीय मुलाकात करने वालों में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक, जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा, यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमीर ज़ेलेंस्की और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों शामिल रहे। इन सभी मुलाकातों के दौरान वैश्विक पटल पर भारत के उभरते प्रभाव को रेखांकित किया गया, जिसमें प्रमुख रूप से प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में दुनिया में बढ़ते भारत के प्रभाव के साथ सभी ने जुड़ने की इच्छा जाहिर की। पीएम ने भी जी सेवन शिखर सम्मेलन के आउटरीच सत्र में कहा था कि प्रौद्योगिकी को सफल बनाने के लिए उसे मानव केंद्रित दृष्टिकोण के साथ तैयार किया जाना चाहिए। इस संदर्भ में उन्होंने सार्वजनिक सेवाओं की डिलीवरी के लिए डिजिटल प्रौद्योगिकी का लाभ उठाने में भारत की सफलता का उल्लेख किया।
दुनिया में इस समय जो उथल पुथल चल रही है, इन सारे हालातों में केवल एक ही देश है भारत, जो अगले पाँच वर्षों के लिए स्टेबल दिखता है पॉलिटिकली और स्टेबल दिखता है इकोनॉमिक ग्रोथ से। बाकी जितने जी सेवन के देश हैं वहाँ पे बाइडन हो गए, ऋषि सुनक हो गए, मैक्रॉन हो गए, श्लॉस हो गए, इन सब की अपने देश के अंदर ही अपनी हालत खस्ता है। ऐसे में भारत एक स्टेबल पोटेंशियल इन्वेस्टमेंट एरिया है। सबसे बड़ी पॉपुलेशन है दुनिया की, सबसे बड़ी मार्केट है, सबसे तेज इकोनॉमिक ग्रोथ है।
प्रधानमंत्री ने भारत में ऊर्जा परिवर्तन संबंधी कार्यों पर विस्तार से चर्चा करते हुए कहा कि उसका दृष्टिकोण उपलब्धता, पहुँच, किफायत एवं स्वीकार्यता पर आधारित है। उन्होंने कहा कि भारत साल 2070 तक नेट जीरो यानी शून्य कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में काम कर रहा है।
उन्होंने भारत के मिशन लाइफ का उल्लेख करते हुए वैश्विक समुदाय से विश्व पर्यावरण दिवस पर वृक्षारोपण अभियान एक पेड़ मां के नाम अभियान में शामिल होने और इसे व्यक्तिगत दिलचस्पी एवं वैश्विक जिम्मेदारी के साथ एक जन आंदोलन बनाने का आह्वान किया। आउटरीच सत्र की सबसे महत्वपूर्ण बात यह रही कि प्रधानमंत्री ने ग्लोबल साउथ और विशेष रूप से अफ्रीका की चिंताओं को प्राथमिकता देने का आह्वान किया। उन्होंने याद दिलाया कि यह भारत के लिए सम्मान की बात है कि उसकी अध्यक्षता में जी ट्वेंटी के स्थायी सदस्य के रूप में अफ्रीकन यूनियन को शामिल किया गया। Bureau report, DD news. अगली बड़ी खबर, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। इस बैठक के दौरान सीएम ने उत्तर प्रदेश के विकास और कानून व्यवस्था को लेकर अधिकारियों को निर्देश जारी किए। इससे पहले भी मुख्यमंत्री ने वाहनों में प्रेशर हॉर्न पर रोक लगाने के लिए निर्देश जारी किए थे। साथ ही उन्होंने वीआईपी फ्लीट में भी गाड़ियों में एक तय ध्वनि सीमा के साथ ही हूटर बजाने के लिए निर्देश जारी किए थे। प्रेशर हॉर्न और हूटर से संबंधित सूचना मिलने पर त्वरित कार्रवाई की जाएगी। और अब उत्तराखंड में हुए हादसे की खबर। उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में हुए भीषण हादसे में तेरह लोगों की मौत हो गई है। यह हादसा उस वक्त हुआ जब 24 यात्रियों से भरा एक टेंपो ट्रैवलर अलकनंदा नदी में जा गिरा। घटना के बाद राहत और बचाव कार्य शुरू किया गया। गंभीर रूप से घायलों को ऋषिकेश एम्स में भर्ती कराया गया है, जबकि अन्य का इलाज रुद्रप्रयाग के जिला अस्पताल में चल रहा है। और वहीं इस हादसे पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने दुख जताया और उन्होंने कहा, जनपद रुद्रप्रयाग में टेंपो ट्रैवलर के दुर्घटनाग्रस्त होने का अत्यंत पीड़ादायक समाचार प्राप्त हुआ। स्थानीय प्रशासन व एसडीआरएफ की टीमें राहत एवं बचाव कार्यों में जुटी हुई हैं। घायलों को नजदीकी चिकित्सा केंद्र पर उपचार हेतु भेज दिया गया है। जिलाधिकारी को घटना की जांच के आदेश दे दिए हैं। ईश्वर से प्रार्थना है कि दिवंगतों की आत्मा को श्री चरणों में स्थान एवं शोक संतप्त परिजनों को यह असीम कष्ट सहन करने की शक्ति प्रदान करें। बाबा केदार से घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूं। और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भी रुद्रप्रयाग में हुई सड़क दुर्घटना पर दुख व्यक्त किया है। उन्होंने एक्स पर लिखे अपने संदेश में कहा, उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग में हुई सड़क दुर्घटना का दुखद समाचार प्राप्त हुआ। मेरी संवेदनाएं इस हादसे में जान गंवाने वालों के परिजनों के साथ हैं। स्थानीय प्रशासन और एसडीआरएफ की टीमें राहत व बचाव कार्य में जुटी हैं और घायलों को हर संभव सहायता उपलब्ध कराई जा रही है। ईश्वर से घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करता हूं।
और इस खबर पर जुड़ रहे हैं अवधेश नौटियाल, हमारे संवाददाता देहरादून से जुड़ रहे हैं और ज़्यादा जानकारी के साथ। अवधेश, सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे कि ये रुद्रप्रयाग से लगभग कितनी दूरी पर हादसा हुआ है, किस तरह से ये हादसा हुआ और क्या अब जो है राहत और बचाव कार्य का काम अभी भी चल रहा है या पूरा कर लिया गया है?
देखिए लालजी, बिल्कुल जो राहत और बचाव कार्य है लालजी वो लगभग पूरा हो चुका है। ये उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले से जो जो बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग है वहां पर रौतोली, जो रौतली एक जगह है, रौतली के पास जो है ये वाहन जो है गहरी खाई में जा गिरा और जो जो खाई सीधा अलकनंदा जो नदी है उससे मिलती थी और जो यात्री वाहन जो है नदी में जो यात्री है वो छिटक के गिर गए। अभी तक की जितनी जो सूचना मिली है छब्बीस के करीब जो है यात्री इसमें बताए गए, जिसमें से तेरह यात्रियों की जो है मौत हो चुकी है। जो जो सात के करीब यात्री हैं, सात यात्रियों को गुलाब राय मैदान से जो ऋषिकेश एम्स है वहां पर एयर एयरलिफ्ट किया गया है, वहां पर उनको ऋषिकेश एम्स में शिफ्ट किया गया है। इसके अलावा जो जो छह यात्री हैं, छह यात्रियों को जो रुद्रप्रयाग का जिला चिकित्सालय वहां पर रखा गया है। हादसे के बाद से जो लगातार लालजी तमाम जो जो यहाँ एसडीआरएफ है, एनडीआरएफ है, तमाम जो स्थानीय पुलिस प्रशासन है, स्थानीय लोग है, वो राहत और बचाव कार्य में जुड़ गए थे। जैसी हादसे की सूचना मिली है युद्ध स्तर पर राहत और बचाव कार्य चलाया गया, जो लगभग तीन घंटे, ढाई से तीन घंटे तक ये राहत और बचाव कार्य सभी टीमों ने लगभग मिलजुल कर किया है। अभी हादसे के जो कारण है उसकी उसके जो, जो उसका जो घटना जो क्या, क्या हुई जो, लेकिन जो प्रारंभिक रिपोर्ट आ रही है कि जो चालक था उसको झपकी लग गई, जो जो अभी जो जो घायल है, जो घायल यात्री है वो बता रहे हैं। इसके साथ ही मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जो जिला अधिकारी से कहा कि पूरे मामले की जांच की जाए, लेकिन बेहद क्योंकि अब जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो काफी चौड़ा है और इस तरह के जो वाहन दुर्घटना है बिल्कुल ना के बराबर होती है। लेकिन इस घटना को देखते हुए राज्य सरकार ने जगह जगह पर जो पुलिस प्रशासन है उनको भी जो चेकिंग पॉइंटों पर निर्देश दिए हैं कि जो बड़ी संख्या में यात्री जो जो यात्रियों की जो वाहन क्षमता है, वाहन क्षमता से अधिक यात्री रास्ते में ना जाने पाए।
हम्म।
जी लाल जी।
जी अवधेश, ये बताइए कि आपने बताया कि इसमें 26 यात्री सवार थे, कुछ पता चला है ये यात्री कहाँ के थे, ये श्रद्धालु कहाँ के थे जो बद्रीनाथ के दर्शन के लिए जा रहे थे, ये कहाँ के यात्री थे, कहाँ की ये गाड़ी थी?
देखिए लाल जी, अब अभी अब अभी अभी लालजी बात करने की स्थिति में कोई नहीं है, लेकिन बताया जा रहा है कि जो अलग अलग जगह से जो इसमें यात्री थे, कि अलग अलग जगह से, क्योंकि जो पुलिस प्रशासन है वो भी अभी जो कुछ भी कहने से उस, उस, वो, वो अभी कुछ भी रिपोर्ट साफ नहीं बता पा रहे कि कहाँ कहाँ के यात्री थे, लेकिन कहा जा रहा है कि इसमें अलग अलग जगह से जो है यात्री थे और जो लगभग जो बद्रीनाथ के दर्शनों के लिए वो जा रहे थे जहां पर जब ये हादसा हुआ। और लेकिन ये ये बड़ी बात यह है कि जो टेम्पो ट्रेवल में क्षमता से अधिक जो है यात्री किस तरह से जा रहे थे और रास्ते में इन, इन यात्रियों की चेकिंग आखिर क्यों नहीं की गई कि इतने यात्री इतनी बड़ी संख्या में, क्योंकि एक एक जो टेम्पो ट्रेवल होता है उसकी क्षमता भी 12 से 14 लोगों की होती है, तो इतने इतनी बड़ी संख्या में यात्री उसमें गए कैसे?
ये बड़ी बात है और ये निश्चित तौर पर जो जैसा आप कह रहे हैं कि लगभग फिर तो दो गुनी यात्रियों को ले लेकर जा रहे थे। फिलहाल ये बताइए कि जो तेरह घायल हैं अवधेश, उनकी हालत किस तरह की बताई जा रही है? क्या वो सभी खतरे से बाहर हैं?
देखिए लालजी, जो सात यात्री जो ऋषिकेश एम्स ले जाए गए हैं वो बिल्कुल गंभीर रूप से घायल हैं और उनको उनको जो आईसीयू में जो है रखा गया है, अभी उन पर कुछ भी कहने की स्थिति नहीं है, लेकिन वो बेहद गंभीर रूप से घायल है।
हम्म।
जो छह जो छह यात्री जिनको रुद्रप्रयाग जिला चिकित्सालय में रखा गया है वो अभी बात बात करने की स्थिति में नहीं है, लेकिन वो वो थोड़ा हल्के घायल हैं। शायद जो है शाम तक उनसे कुछ अपडेट मिल पाए पूरे घटनाक्रम को लेकर कि वो आखिर कहाँ से आ रहे थे, कहाँ कहाँ उन्होंने यात्रा की और कहाँ जाने का उनका आगे का जो जो मार्ग था वो कहाँ जा रहे थे वो।
हम्म। हम्म। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अवधेश, आप इस खबर पर नज़र बनाकर रखिए और हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। तो ये हमारे संवाददाता अवधेश थे, बता रहे थे कि वहाँ पर ये जो दुखद हादसा हुआ है, अब इसमें राहत और बचाव का काम तो पूरा हो गया है, फिलहाल घायलों का इलाज चल रहा है। अब बात करते हैं Delhi के जल संकट की। Delhi में ये जल का संकट दिन ब दिन गहराता ही जा रहा है। साथ ही इस मुद्दे पर राजनीति भी तेज होती जा रही है। भाजपा की Delhi इकाई के कार्यकर्ताओं ने आज सुबह Delhi की जल मंत्री आतिशी के घर के बाहर प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों के हाथ में खाली मटके थे, जो कि Delhi की समस्या के प्रतीक बने। प्रदर्शनकारियों ने इस मौके पर कहा कि Delhi सरकार पानी की समस्या को सुलझाने में पूरी तरह से नाकाम रही है। और Delhi में पानी की समस्या को लेकर हमारे संवाददाता अजीत द्विवेदी ने बात की गोविंदपुर के निवासियों से। उन्होंने बताया कि पानी की समस्या बहुत गहरी हो चुकी है और लोग बहुत परेशान हैं। पानी नहीं आ रहा है और जहां पानी आ भी रहा है वहां गंदा आ रहा है।
Delhi में लगातार पानी की समस्या बनी हुई है और जगह जगह जो है पानी को लेकर धरना प्रदर्शन हो रहे हैं। हमारे साथ कुछ महिलाएं, उनसे बात करते हैं। Delhi सरकार कह रही है कि हम अभी पर्यावरण को सही करेंगे, पौधारोपण करेंगे। पानी की समस्या से जो कि कितनी विकराल है, क्या इस पर तुरंत ध्यान देने की आवश्यकता है?
पानी बहुत बिल्कुल भी नहीं आ रहा, पानी बिल्कुल खारा पानी आ रहा, मीठा पानी बिल्कुल मिल ही नहीं रहा और हम बहुत परेशान हैं। अब हमारा मकान भी नमक के पानी से बना मकान, बोरिंग के पानी से बना मकान।
जी, वो कह रहे हैं कि वृक्षारोपण करेंगे, पर्यावरण ठीक करेंगे, लेकिन पानी की समस्या है, ध्यान भटकाने वाली बात है ये।
जी जी हाँ, ध्यान भटकाने वाली बात है। पानी की समस्या बहुत है Delhi में और पानी बिल्कुल नहीं आ रहा है। लोग इतने परेशान हैं कि आ, मतलब हद से ज़्यादा हो गया है यहाँ Delhi में। इतनी परेशानी हो रही है कि लोगों को रात रात को जागना पड़ रहा है। हम लोग खुद जाग रहे हैं गोविंदपुरी में रह के, रात को दो बजे ढाई बजे कई बार आता है। कारपोरेशन का तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है और जो ट्यूबवेल्स हैं, ट्यूबवेल्स का पानी भी रुक रुक के कभी कभी आता है। मतलब कह रहे हैं कि पानी की समस्या हो रही है, पीछे से पानी नहीं आ रहा है, तो मतलब ऐसे ऐसी प्रॉब्लम बता के तो वो मतलब हमारा ध्यान बटा रहे हैं कि हाँ अभी ऐसे पानी की समस्या नहीं है, अभी पीछे से ही है। तो हम चाहते हैं कि Delhi में पानी आना चाहिए और पानी की समस्या दूर होनी चाहिए।
बहुत बड़ी दिक्कत हो गई है पानी की। पानी खारा पानी आ रहा है, गंदा पानी आ रहा है। हम लोग भरते हैं पानी, काला एकदम काला पानी आता है।
Delhi में जिस तरीके से लगातार पानी की समस्या बनी हुई है, उस पर कहीं ना कहीं जो आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं वो ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि गोविंदपुरी जो क्षेत्र की महिलाओं का कहना है कि ये समस्या जो है लगातार बनी हुई है और इस गर्मी में उनका पानी की कमी के कारण जीना मुहाल हो गया है। Ajit Dwivedi, DD News, Delhi.
और भाजपा के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने Delhi में चल रहे पानी के संकट के लिए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों को घेरा। पूनावाला ने आरोप लगाया कि ये दोनों पार्टियों की मिली भगत है।
कांग्रेस का भांडा फोड़ हो चुका है तो अब वो मटका फोड़ का ड्रामा कर रही है। कांग्रेस पार्टी से पूछिए कि ये water crisis कल की नहीं है, ये पूरे चुनाव में water crisis रहा क्योंकि समर शुरू हो चुका था। ये Delhi में स्थिति इसलिए बनी है क्योंकि 10 वर्षों में आम आदमी पार्टी ने कोई काम नहीं किया है सिवाय भ्रष्टाचार के। Delhi जल बोर्ड में अस्सी हजार करोड़ का भ्रष्टाचार किया, जिसकी वजह से ना नई पाइपें बिछ पाई, ना क्लीनिंग हो पाई, जिसकी वजह से पचास फीसद पानी जो है वो वेस्ट होता है। हरियाणा, हिमाचल, अलग-अलग जगहों से जो पानी आता है वो ठीक मात्रा में आता है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। पर उसके बाद वाटर टैंकर माफिया को आम आदमी पार्टी के नेताओं ने संरक्षण दिया। पानी घोटाले में हर टैंकर पर कमीशन आम आदमी पार्टी के नेताओं की जेब में जाता है।
और इन सब के बीच Delhi में जल संकट के खिलाफ आखिरकार कांग्रेस पार्टी भी अब सड़क पर उतर आई है। Delhi कांग्रेस अध्यक्ष देवेंद्र यादव ने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के साथ जोरदार प्रदर्शन किया। उन्होंने पानी के संकट के लिए आम आदमी पार्टी और बीजेपी दोनों को जिम्मेवार ठहराया।
प्रॉपर एक्शन प्लान तैयार होना चाहिए, जनता तक पानी पहुंचना चाहिए, स्वच्छ जल पहुंचना चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं हमने महसूस किया कि ये सरकार उस समय सोती रही और आज जब पानी की समस्या बहुत गहरी हो गई है, लोग बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं, तब ये एक दूसरे के ऊपर लांछन लगाते हुए कहीं ना कहीं नूरा कुश्ती खेलने का काम कर रहे हैं।
और भाजपा के आईटी सेल के प्रमुख अमित मालवीय ने कांग्रेस पर हमला बोला है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, कांग्रेस निन्यानवे पर क्या पहुंची, देश में आतंकवादी समूह फिर से सक्रिय हो गए हैं। फैजाबाद में बीजेपी की हार पर विपक्ष जश्न मना रहा है और अब जैश ए मोहम्मद ने राम मंदिर को उड़ाने की धमकी दी है। कांग्रेस की तरह उन्हें भी जल्द ही एहसास होगा कि निन्यानवे पर कोई केवल नैतिक जीत का ही दावा कर सकता है, सरकार बनाने का नहीं। आतंकवादी संगठनों को मुंहतोड़ जवाब मिलेगा।
खबर कर्नाटक से, जहाँ विपक्ष के नेता आर अशोक ने राज्य सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार येदियुरप्पा के खिलाफ नफरत की राजनीति कर रही है। राज्य में दो मुख्यमंत्री एक दूसरे को हटाने का इंतजार कर रहे हैं। यहां दो दो गृह मंत्री हैं जिनकी राज्य के विकास में कोई रुचि नहीं है।
राज्य सरकार येदियुरप्पा के खिलाफ नफरत की राजनीति कर रही है। नफरत की ये राजनीति पहले नहीं थी। ये पहले आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में थी, लेकिन अब ये नफरत की राजनीति कर्नाटक में आ गई है। दो मुख्यमंत्री एक दूसरे को हटाने का इंतजार कर रहे हैं। राज्य में दो गृह मंत्री हैं, उन्हें राज्य के विकास में कोई रुचि नहीं है, उनके पास पैसा नहीं है। ये सरकार टैंकर मालिकों से पैसा इकट्ठा कर रही है और इसे हाई कमान तक पहुँचा रही है। कर्नाटक में यही हो रहा है और राज्य को नुकसान हो रहा है।
अगली खबर, केंद्रीय वस्त्र मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा है कि केंद्र सरकार बिहार के विकास के लिए प्रतिबद्ध है। यही वजह है कि राज्य के आठ सांसदों को केंद्रीय मंत्री बनाया गया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कृषि मंत्रालय के बाद वस्त्र मंत्रालय दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा रोजगार के अवसर उपलब्ध कराता है। ऐसे में बिहार में इस दिशा में संभावनाओं की तलाश की जाएगी।
विकास के लिए नरेंद्र मोदी ने बिहार के आठ सांसदों को मंत्री बनाया है और उद्योग सबसे बड़ा मंत्रालय है। वस्त्र मंत्रालय देश में कृषि के बाद सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला है। हैंडलूम है, हैंडीक्राफ्ट है, इसलिए अपार संभावनाएँ हैं। उन्हीं संभाव रेडीमेड गारमेंट्स है, उन संभावनाओं के साथ मिलकर माननीय मंत्री जी, माननीय प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ हमारी टीम पूरी आई है Delhi से और संभावनाओं को तलाश करके निश्चित रूप से बिहार में नए रोजगार के अवसर पर चर्चा हो।
असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने नामरूप थर्मल पावर स्टेशन के परिसर में 25 मेगावाट क्षमता की सौर ऊर्जा परियोजना की आधारशिला रखी, जो इस क्षेत्र में सतत ऊर्जा विकास की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। डिब्रूगढ़ में आयोजित यह समारोह राज्य की अक्षय ऊर्जा पोर्टफोलियो के विस्तार के प्रति प्रतिबद्धता को दर्शाता है। डिब्रूगढ़ के नामरूप में 25 मेगावाट के सौर ऊर्जा संयंत्र की आधारशिला रखते हुए असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा कि पर्यावरण के प्रति राज्य का योगदान होगा। राज्य 2027 तक 3000 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य बना रहा है।
We have laid the foundation stone for a 25 megawatt solar power project in Namrup. Assam has taken a pledge to produce 3000 megawatt solar power by 2027, coinciding with the PrimeMinister promise in the COP summit. That will be Assam contribution towards the global environment. We have already in process of producing 200 megawatts of solar power, and within this year we will start work for the balance 2500 megawatts of solar power. Today's function is one of the component of the entire plan.
और अब बात मौसम की मार की। उत्तर भारत में गर्मी और लू का कहर जारी है। देश में उत्तर प्रदेश का प्रयागराज सबसे गर्म शहर रहा, जहां अधिकतम तापमान 46.9 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के अलग अलग जगहों पर 18 जून तक लू का रेड अलर्ट जारी किया है। तो वहीं हरियाणा, चंडीगढ़, Delhi, पूर्वी मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों सहित पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दक्षिणी बिहार के अलग अलग हिस्सों में अधिकतम तापमान 45 डिग्री सेल्सियस के पास रहा। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, ओडिशा और गांगेय पश्चिमी बंगाल में अधिकतम तापमान 43 डिग्री सेल्सियस के पास रहा। मौसम विभाग ने उम्मीद जताई है कि 18 जून तक प्री मानसून बारिश हो सकती है, जिसके बाद ही गर्मी और लू से राहत मिलने की उम्मीद है। इन राज्यों में बढ़ते हुए तापमान के साथ साथ तेज गर्म हवाओं ने भी लोगों की परेशानियों को बढ़ा रखी है। ऐसे में लोगों को सलाह दी जाती है कि वो अनावश्यक रूप से घरों से बाहर ना निकलें और पर्याप्त मात्रा में पेय पदार्थ का सेवन करते रहें। तो देश भर में भीषण गर्मी का कहर जारी है और गर्मी से बचने के लिए गुरुग्राम पुलिस द्वारा कूलिंग जैकेट का इस्तेमाल किया जा रहा है। एसीपी ट्रैफिक ने बताया कि अभी चल रही गर्मी को देखते हुए कूलिंग जैकेट्स को सैंपल के तौर पर दिया गया है। हालांकि जवानों द्वारा जैकेट से जुड़ी कुछ समस्याएं भी साझा की गई हैं। पुलिस के एक जवान ने बताया कि जैकेट का वजन ज्यादा होने से परेशानी हो रही है। इसके साथ ही गर्मी से जैकेट की आइसिंग जल्दी पिघल जा रही है।
कूलिंग जैकेट्स हमारे जो जेडोज हैं, तेरह पॉइंट्स जेडोज हैं, उनको दी गई हैं और इसका मोटिव ये है कि आप देख ही रहे हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, तो एसी जैकेट्स हैं ये जो अभी हमने सैंपल के तौर पर देखने के लिए भी इनके क्या-क्या इफेक्ट्स आते हैं, और हमारे तेरह पॉइंट्स पर जेडोज को दी गई हैं।
तो एक ओर जहाँ देश के उत्तरी भाग में गर्मी और लू की चपेट है, तो वहीं दूसरी ओर कुछ जगहों पर झमाझम बारिश के साथ मौसम ने अपना रुख बदल लिया है। हरियाणा में रेवाड़ी के कई जगहों पर हुई बारिश के बाद लोगों को गर्मी से राहत मिली। वहीं उत्तराखंड में बद्रीनाथ मंदिर और केदारनाथ मंदिर के पास भी बारिश हुई। पूर्वोत्तर में अरुणाचल प्रदेश में आज वर्षा होने के साथ अगले दो तीन दिनों तक भारी वर्षा होने की संभावना है। असम और मेघालय में भी भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने उत्तराखंड, सौराष्ट्र, कच्छ, मराठवाड़ा, कोंकण और गोवा के लिए भी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। साथ ही उप हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम के अलग अलग हिस्सों में भी भारी बारिश होने की उम्मीद है। तो वहीं 16 से लेकर 18 जून तक इन क्षेत्रों में बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। विधि एवं न्याय मंत्रालय नए कानूनों के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए 16 जून रविवार को कोलकाता में एक सम्मेलन का आयोजन करेगा, जिसका शीर्षक आपराधिक न्याय प्रणाली के प्रशासन में भारत का प्रगतिशील मार्ग है। सत्र का आयोजन कल 16 जून को ITC Royal Bengal, Haldane Avenue, Kolkata में आयोजित होगा, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति टी एस शिवगनम शामिल होंगे। साथ ही भारत सरकार के विधि एवं न्याय मंत्रालय के राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार अर्जुन राम मेघवाल भी सत्र को संबोधित कर लोगों को नए कानूनों के बारे में बताएँगे। आर्थिक जगत से बड़ी खबर, विदेशी मुद्रा भंडार के तौर पर देश के विदेशी मुद्रा भंडार में जून के पहले हफ्ते में रिकॉर्ड बढ़त देखने को मिली और ये 655.81 अरब डॉलर पर पहुँच गया है, जो कि विदेशी मुद्रा भंडार का अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई की ओर से जारी डेटा में बताया गया है कि 7 जून को समाप्त होने वाले हफ्ते में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 4.3 अरब डॉलर बढ़कर 655.817 अरब डॉलर हो गया। इससे पहले यह आंकड़ा छह सौ इक्यावन दशमलव पाँच एक अरब डॉलर था। पिछले कई हफ्तों से विदेशी मुद्रा भंडार में लगातार बढ़त देखी जा रही है। 10 मई को ये 648 अरब डॉलर पर था। विदेशी मुद्रा भंडार में अमेरिकी डॉलर के साथ अन्य बड़े देशों की मुद्राएँ, सोना, विशेष आहरण अधिकार यानी एसडीआर और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के पास जमा धन को शामिल किया जाता है। आरबीआई की ओर से जारी किए गए डेटा में बताया गया है कि विदेशी मुद्रा भंडार में महत्वपूर्ण घटक बड़े देशों की मुद्राएँ तीन दशमलव सात सात अरब डॉलर बढ़कर पाँच सौ छिहत्तर अरब डॉलर हो गई हैं। मुद्राओं में डॉलर के अलावा यूरो, पाउंड और येन को शामिल किया जाता है। सोने का रिजर्व चार सौ मिलियन डॉलर बढ़कर छप्पन दशमलव नौ आठ अरब डॉलर हो गया है। एसडीआर तैंतालीस मिलियन डॉलर बढ़कर अठारह दशमलव एक छह अरब डॉलर हो गया है। तो वहीं आईएमएफ के पास रिजर्व पोजीशन 10 मिलियन डॉलर बढ़कर चार दशमलव तीन तीन अरब डॉलर हो गई है। आर्थिक जगत की एक और बड़ी खबर, केंद्र सरकार ने कच्चे तेल पर विंडफॉल टैक्स घटा दिया है। टैक्स में भारी कटौती करते हुए इसे तीन हजार दो सौ पचास रुपये प्रति टन कर दिया गया है। ये टैक्स पिछले पखवाड़े में पांच हजार दो सौ रुपये प्रति टन था। सरकार की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक कर की नई दर 15 जून से प्रभावी हो गई है। डीजल, पेट्रोल और विमान ईंधन पर विंडफॉल टैक्स को शून्य बरकरार रखा गया है। आपको बता दें कि सरकार हर 15 दिन में विंडफॉल टैक्स की समीक्षा करती है। हाल के महीनों में कई बार कच्चे तेल पर विंडफॉल टैक्स कम किया जा चुका है। 1 जून को इसे पाँच हजार सात सौ रुपये प्रति टन से घटाकर पाँच हजार दो सौ रुपये प्रति टन किया गया था। कच्चे तेल पर विंडफॉल टैक्स कम करने का सीधा फायदा घरेलू स्तर पर पेट्रोलियम उत्पादक कंपनियों जैसे कि ओएनजीसी और ऑयल इंडिया को मिलता है। कच्चे तेल की कीमत बढ़ने के कारण कंपनियों को हो रहे अप्रत्याशित लाभ पर विंडफॉल टैक्स लगाया जाता है। इसे जुलाई 2022 से शुरू किया गया था। आज विश्व पवन ऊर्जा दिवस है। इस अवसर पर Delhi में नवीकरणीय ऊर्जा को प्रोत्साहित करने के लिए एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें इस क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वालों को सम्मानित किया गया। तो वहीं कार्यक्रम के दौरान सभी ने साल 2030 में नवीकरणीय ऊर्जा के लक्ष्य के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को भी दोहराया।
15 जून को विश्व भर में पवन ऊर्जा दिवस मनाया जाता है। Delhi में इस अवसर पर हुए कार्यक्रम में बात करते हुए केंद्रीय मंत्री श्रीपद नाइक ने कहा कि 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा से 500 गीगावाट का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए विभिन्न स्तरों पर प्रयास चल रहे हैं। गौरतलब है कि भारत में नवीकरणीय ऊर्जा 80 के दशक में शुरू हुई थी, लेकिन पिछले 10 वर्षों में इस क्षेत्र में अत्यधिक प्रयास किए गए हैं और यही वजह है कि 2030 तक इस क्षेत्र में एक बड़ा लक्ष्य रखा गया है। वर्तमान में भारत विश्व में पवन ऊर्जा क्षमता में चौथे स्थान पर है।
एनर्जी को बढ़ावा देना है और विंड एक फैक्टर है उसका। इस विंड के इसमें एक टारगेट हमने रखा हुआ है कि अगले 2030 तक हम सर्टन हंड्रेड गीगावाट का ये प्रोडक्शन हम करेंगे। आज तक हम 46 तक पहुंचे हुए हैं और ये सभी जगह उस विंड का विंड मिल जो है ये खड़ा करके हमारा प्रोडक्शन बनाने का काम बड़ी जोर जाम से चल रहा है।
वहीं नई एवं नवीकरणीय ऊर्जा सचिव भूपेंद्र सिंह भल्ला ने कहा कि यदि हमें पर्यावरण को बचाना है तो हमें नवीकरणीय ऊर्जा की तरफ जाना होगा। उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र में बिजली का और उत्पादन हो सके, इसके लिए हमें राज्यों से तालमेल कर रहे हैं। नई एवं नवीकरणीय ऊर्जा सचिव ने कहा कि आने वाले छह वर्षों में इस क्षेत्र में 30 लाख करोड़ रुपए के निवेश की जरूरत होगी।
मैं तो ये कहना चाहूँगा कि भारत में इसका बहुत पोटेंशियल है। हमने 500 गीगावाट तक पहुंचना है और ये 2030 का टारगेट है। इसके अलावा तो हमने 2070 पे माननीय प्रधानमंत्री जी ने नेट ज़ीरो की घोषणा की है भारत को पहुंचने के लिए। ये जो फासला है अभी से 2024 से 2030 तक और उसके आगे, इसमें हमें बहुत आगे इसमें रिन्यूएबल एनर्जी का उत्पादन करना है, उसको बढ़ाना है। इसका हमें कम से कम 30 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट चाहिए।
कार्यक्रम में इस क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वालों को भी सम्मानित किया गया, जिन्होंने उम्मीद जाहिर की कि आने वाले दिनों में उनके राज्यों में इस क्षेत्र में और बेहतर प्रदर्शन होगा।
एज अ स्टेट हमारा बहुत ही प्रोग्रेसिव स्टेट है। हम लोग रिन्यूएबल के क्षेत्र में बहुत काम कर रहे हैं और स्पेशली आज के दिन में अगर देखा जाए तो विंड में पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा कैपेसिटी विंड एनर्जी में गुजरात में है और सोलर एनर्जी में भी हम काफ़ी आगे हैं।
It is not that uh, uh, which place we are, but we should always try our best uh, so that we will reach the uh, the highest place. So we should always uh, do our best. So that is what is our uh, motive.
पवन ऊर्जा से न केवल घरों में रोशनी होती है, बल्कि पर्यावरण भी सुरक्षित होता है। निवेशकों में इसको लेकर जागृति आए, इसके लिए केंद्र सरकार ने पिछले दस वर्षों में काफी प्रयास किए हैं। केंद्र सरकार की योजनाएँ निवेशकों को आकर्षित कर रही हैं। इसी उम्मीद के साथ कि केंद्र सरकार 2030 के अपने लक्ष्य को पूरा कर सकेगी। Vikramjit Singh, DD News, Delhi.
और खबर राजधानी Delhi से, स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट के मामले में Delhi की तीस हजारी कोर्ट ने विभव कुमार की न्यायिक हिरासत 22 जून तक के लिए बढ़ा दी है। आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल ने आरोप लगाया था कि 13 मई को Delhi के मुख्यमंत्री के आवास पर विभव कुमार ने उनके साथ मारपीट की, जिसके बाद 18 मई को विभव कुमार को गिरफ्तार कर लिया गया था। और इस बीच Delhi उच्च न्यायालय ने सुनीता केजरीवाल को अदालती कार्यवाही का वीडियो social media प्लेटफॉर्म से हटा लेने का निर्देश जारी किया है। Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल को आबकारी नीति मामले में अदालती सुनवाई की वीडियो रिकॉर्डिंग को विभिन्न social media पर शेयर कर दिया था। हाईकोर्ट ने मामले में सुनीता केजरीवाल के साथ साथ पाँच अन्य व्यक्तिगत प्रतिवादियों को भी पोस्ट हटाने का निर्देश दिया है। साथ ही सोशल मीडिया कंपनियों को उस दिन रिकॉर्ड किए गए वीडियो के संबंध में किसी भी अन्य पोस्ट या रिपोस्ट को हटाने का भी निर्देश दिया। मामले में अब अगली सुनवाई 9 जुलाई को होगी।
और नीट परीक्षा मामले की जांच सीबीआई से कराने की मांग संबंधी याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने एनटीए को नोटिस जारी किया है। इस याचिका की सुनवाई भी पहले से सभी लंबित मामलों के साथ 8 जुलाई को होगी। इससे पहले नीट के उम्मीदवारों ने स्कोर में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए सुप्रीम कोर्ट से सभी ओएमआर शीट्स के पुनर्मूल्यांकन का आदेश देने का आग्रह किया। अगली खबर, केंद्रीय भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्री एच डी कुमार स्वामी ने स्पष्ट किया है कि अमेरिकी सेमीकंडक्टर फर्म माइक्रोन के संबंध में उनकी कथित टिप्पणी को गलत तरीके से पेश किया गया। कुमारस्वामी ने कहा कि सेमीकंडक्टर एक रणनीतिक उद्योग है। यह इलेक्ट्रॉनिक्स और ऑटोमोबाइल विनिर्माण के लिए एक बुनियादी आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि ये दोनों क्षेत्र काफी संख्या में रोजगार सृजन करते हैं। एनसीपीसीआर प्रमुख प्रियंक कानूनगो ने मध्य प्रदेश सरकार से अपील की है कि मदरसों में पढ़ने वाले हिंदू बच्चों को सामान्य स्कूलों में भेजें। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का कहना है कि इस्लामी संस्थान शिक्षा के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत नहीं आते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी अपील की कि अपंजीकृत मदरसों में पढ़ने वाले मुस्लिम बच्चों को भी सामान्य स्कूलों में भेजा जाना चाहिए। आंकड़ों के मुताबिक मध्य प्रदेश में 1755 पंजीकृत मदरसों में 9417 हिंदू बच्चे पढ़ रहे हैं। इन संस्थानों में आरटीई अधिनियम के तहत अनिवार्य बुनियादी ढांचे का अभाव है।
बच्चों को धर्म के चश्मे से देखना बंद करना चाहिए। सभी बच्चों को समान रूप से देखकर सभी को शिक्षा मिले उस दिशा में काम करना चाहिए। हमको आज विभाग ने ये बताया कि 1755 मदरसे उनके पास पंजीकृत हैं। पूर्व में उन्होंने हमको 1505 मदरसों की जानकारी दी थी, लेकिन आज उन्होंने बताया कि 1755 मदरसे उनके पास पंजीकृत हैं और 9417 हिंदू बच्चे इन मदरसों में पढ़ रहे हैं। और हिंदू बच्चों को मदरसों में भेजना तो ऐसा अक्षम्य काम है। इसको तत्काल सुधार करने के लिए मैं मध्य प्रदेश सरकार से आग्रह करता हूँ कि तत्काल हिंदू बच्चों को मदरसों से बाहर निकालने की कार्रवाई करें, ये अवश्यंभावी है।
आंध्र प्रदेश की नई गठबंधन सरकार ने हालिया प्रशासनिक फेरबदल के तहत आईएएस अधिकारी जे श्यामला राव को तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम टीटीडी के नए कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है। यह दुनिया के सबसे अमीर हिंदू मंदिर ट्रस्टों में से एक है, जो कि आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में तिरुमला में भगवान वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर का प्रबंधन करता है। श्यामला राव इससे पहले विशाखापत्तनम जिला कलेक्टर के रूप में कार्य कर रहे थे। मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने टीटीडी के पिछले प्रशासन पर भ्रष्टाचार और कुप्रशासन का आरोप लगाते हुए तिरुमला प्रशासन के शासन को शुद्ध करने की बात कही है।
इधर काशी विश्वनाथ मंदिर प्रशासन की तरफ से भक्तों के लिए खास व्यवस्था की गई है। दरअसल भक्त अब वर्चुअल रियलिटी में बाबा के दर्शन कर सकेंगे। बाबा विश्वनाथ के वर्चुअल रियलिटी का ये वीडियो 11 मिनट 50 सेकंड का होगा, जिसमें बाबा विश्वनाथ को के दर्शन होंगे। इसके तहत श्रद्धालु बाबा की पांचों पहर की आरती और श्रृंगार देख सकेंगे। श्रद्धालुओं के लिए ये सुविधा निःशुल्क होगी। काशी विश्वनाथ मंदिर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने बताया कि थ्री डी वर्चुअल रियलिटी एक नई तकनीक है जिसे उज्जैन के महाकालेश्वर और माता वैष्णो देवी मंदिर जैसे विभिन्न मंदिरों में लागू किया गया है। ट्रायल के तौर पर 5 मई से 4 जून के बीच मंदिर के कुल तीन कर्मचारियों और पुजारियों ने फिल्म देखी। उन्होंने शो के बारे में सकारात्मक प्रतिक्रिया दी और इसके बाद इसे भक्तों के लिए शुरू किया गया। 4 जून से 30 जून तक कुल मिलाकर दो सौ बयासी भक्त इस सुविधा का लाभ उठा चुके हैं। आगे की खबरों में भारतीय वायुसेना की विभिन्न शाखाओं के फ्लाइट कैडेटों के प्री कमीशनिंग प्रशिक्षण के सफल समापन के उपलक्ष्य में कंबाइंड ग्रेजुएशन परेड का आयोजन किया गया। हैदराबाद के डुंडीगल स्थित वायुसेना अकेडमी में परेड का आयोजन किया गया। वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari इस समारोह के निरीक्षण अधिकारी थे। समारोह के दौरान ग्रेजुएट प्रशिक्षुओं को राष्ट्रपति का कमीशन प्रदान किया गया। इसके साथ ही फ्लाइट कैडेट्स, भारतीय नौसेना, भारतीय तटरक्षक बल के अधिकारियों और मित्र देशों के उन अधिकारियों को भी विंग्स प्रदान किया गया जिन्होंने सफलतापूर्वक अपना उड़ान प्रशिक्षण पूरा कर लिया। Pilatus P C seven, M K two, S U thirty, M K I, Surya Kiran aerobatic team और सारंग हेलीकॉप्टर डिस्प्ले टीम की शानदार एरोबैटिक शो से कंबाइंड ग्रेजुएशन परेड का समापन हुआ। समारोह के दौरान वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari ने जवानों का हौसला बढ़ाया।
Modern warfare is a dynamic and ever-evolving landscape. It is no longer a solely physical domain. It is increasingly influenced by complex data networks and advanced cyber technologies. As leaders, you all need to adapt, innovate, and leverage technology effectively for proving decisive in winning wars.
और अब बात करेंगे योग दिवस से जुड़ी हुई खबरों की।
आने वाले योग दिवस को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi social media platform X के जरिए हर रोज नए योग आसन का वीडियो साझा कर रहे हैं, जहां आज उन्होंने चक्रासन योग के बारे में बताया। चक्रासन का नियमित अभ्यास शरीर को स्वस्थ रखने में बहुत मददगार है। ये हृदय को सेहतमंद रखता है और रक्त संचार को बेहतर बनाता है।
अर्धचक्रासन। इस आसन को करते समय आपके शरीर की स्थिति आधे चक्र जैसी यानी पहिए के समान गोलाकार में आ जाती है। इस आसन को करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएं और अपने दोनों हाथों से अपनी कमर को सहारा दें। ध्यान रखें कि आपकी सभी उंगलियां जुड़ी हुई हों ताकि आपकी कमर को अच्छे से उसकी पकड़ मिल सके। अब एक गहरी सांस लेते हुए धीरे-धीरे अपने सर को पीछे की ओर झुकाएं। सर को इतना झुकाएं कि आपको आपकी गर्दन की मांसपेशियों पर खिंचाव महसूस हो। सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें। इस स्थिति में 10 से 30 सेकंड तक विश्राम करें। अर्धचक्रासन आपकी रीढ़ को लचीला बनाता है, मेरु तंत्रिकाओं यानी स्पाइनल नर्व्स को मजबूती प्रदान करता है। यह आसन सांस लेने की क्षमता को बेहतर बनाता है और सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस यानी गर्दन के दर्द में भी आराम देता है। पर याद रहे, इस आसन को करते समय उच्च रक्तचाप यानी हाइपरटेंशन या हाई बीपी के रोगियों को सावधानी से झुकना चाहिए। यदि आपको चक्कर आते हों तो कृपया यह आसन ना करें। 10 से 30 सेकंड तक इस स्थिति में रहने के बाद अब एक गहरी सांस भीतर लें और धीरे-धीरे अपनी कमर को सहारा देते हुए अपनी रीढ़ की हड्डी को वापस सीधा करें। उसके बाद सर को सामान्य स्थिति में वापस लाते हुए धीरे-धीरे सांस छोड़ें और विश्राम करें। इस आसन को नियमित रूप से करने पर आप पीठ और गर्दन दर्द जैसी परेशानियों से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं।
तो इस आसन से आप भी लाभ उठा सकते हैं। और आइए अब देखते हैं 18वें मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव से जुड़ी खबरें। तो 18वां मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल आज से शुरू होने जा रहा है। मौके पर सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री एल मुरुगन ने उद्घाटन समारोह की तैयारियों का जायजा लिया। एल मुरुगन ने ये फिल्म फेस्टिवल फिल्म निर्माताओं के लिए एक सुनहरा अवसर होने की बात कही। इस कार्यक्रम का आयोजन बेस्ट डॉक्यूमेंट्री, शॉर्ट फिल्म और एनिमेशन फिल्मों के लिए किया जा रहा है।
This 18th Mumbai International Film Festival is a very important film festival the worldwide. This film festival is uh, every two years is uh, happening in Mumbai. So this year, uh, our uh, not only Mumbai we are screening, so uh, almost thousand screening, uh, thousand movies are entry uh, received from the world. Uh, almost 38 countries they are participating, 59 language movies, these uh, short movies, documentary movies and animation movies are registered, and these are also our juries, international juries, national juries. They are also watching and they are also screening.
और अब बात खेल की खबरों की। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप में भारत का सामना आज कनाडा से होगा। भारतीय टीम अपने आखिरी ग्रुप मैच को जीतने के इरादे से उतरेगी। भारत पहले ही सुपर आठ के लिए क्वालिफाई कर चुका है। यह मैच फ्लोरिडा में खेला जाएगा, जहां बारिश के कारण मैच में खलल पड़ सकता है।
लगातार तीन जीत के साथ भारतीय टीम सुपर आठ में पहुँच चुकी है। ये मैच फ्लोरिडा में खेला जाएगा। ऐसे में न्यूयॉर्क की पिच के अनइवन बाउंस से खिलाड़ियों को निजात मिलेगी। इस मैच का भारत के लिए विशेष महत्व नहीं है, लेकिन टीम मैनेजमेंट चाहेगा कि स्टार बल्लेबाज विराट कोहली के बल्ले से रन निकलें। कोहली की खराब फॉर्म भारतीय टीम के लिए चिंता का विषय है। कोहली आईपीएल में शानदार प्रदर्शन के बाद टी विश्व कप में आए थे, लेकिन प्रतियोगिता के तीन मैच में वे कुछ खास नहीं कर सके हैं। हालाँकि कोहली की खराब फॉर्म का टीम के अभियान पर ज्यादा असर नहीं पड़ा है। ऋषभ पंत और सूर्य कुमार यादव ने अच्छी बल्लेबाजी की है। अमेरिका के खिलाफ मैच में शिवम दुबे ने भी अच्छी बल्लेबाजी की थी, जो भारत के लिए राहत की बात है। गेंदबाजी विभाग की बात करें तो भारत के गेंदबाजों ने एक यूनिट के रूप में शानदार प्रदर्शन किया है। कनाडा की टीम पहली बार टी ट्वेंटी विश्व कप में हिस्सा ले रही है। आयरलैंड के खिलाफ जीत में कनाडा की टीम ने जज्बा दिखाया था और टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में अपनी पहली जीत दर्ज की थी। पाकिस्तान के खिलाफ भी टीम ने अच्छा संघर्ष किया था। कनाडा के लिए ये मैच भारत के दिग्गज बल्लेबाजों और गेंदबाजों के सामने खुद को परखने का और अपने प्रदर्शन से सबको प्रभावित करने का अच्छा मौका है। इस मैच में सबकी नजर आसमान पर भी टिकी होगी। भारत और कनाडा के बीच फ्लोरिडा में होने वाले इस मैच में बारिश का खलल पड़ने की भी संभावना है।
वैसे तो भारत के लिए ये मैच औपचारिक है, लेकिन भारत के प्रशंसक साफ मौसम और विराट कोहली के फॉर्म में वापसी की उम्मीद जरूर लगाएँगे इस मैच से। कैंपस के साथ मैं तापस भट्टाचार्य, दूरदर्शन समाचार, फ्लोरिडा।
इसके साथ इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन DDNews पर खबरों और कार्यक्रमों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।
स्वास्थ्य से जुड़ी महत्वपूर्ण बात। देश के प्रख्यात विशेषज्ञों के साथ व्यस्त जीवन में रखें अपने स्वास्थ्य का ध्यान। सेहत के लिए जरूरी है पोषण, साथ ही रोजाना करें व्यायाम। कैसे हो रोग के लक्षणों की पहचान, बीमारियों की कैसे करें रोकथाम।
यदि आप हैं किसी रोग से परेशान, फोन और ईमेल के माध्यम से पूछें अपना सवाल।
विशेषज्ञों से मिलेगा सही समाधान।
देखिए स्वास्थ्य से जुड़ा विशेष कार्यक्रम टोटल हेल्थ हर शनि।